डिफेंस सर्विस नहीं जुनून है, और अगर यूनिफॉर्म आपकी आंखों का सुकून है।
तो जुड़े हमारे साथ जहां आपको मिलेगी सभी डिफेंस एग्जाम्स की
लाइव क्लासेस, नोट्स और सभी important updates.
So do not forget to like, share and subscribe Adda247 channel and also download Adda247 app.
Defence service नहीं जुनून है, और अगर यूनिफॉर्म आपकी आंखों का सुकून है।
तो जुड़े हमारे साथ जहां आपको मिलेगी सभी डिफेंस। मेरा नाम है Kirti Pandey. Yes, good morning everyone, let's start the session. मेरा नाम है Kirti Pandey. आज है 18 अप्रैल और हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत सारे current affairs. टोटल 40 एमसीक्यूज और न्यू current affairs हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। So let's start the session. तब तक आप लोग सेशन को थोड़ा सा लाइक कर दें, थोड़ा शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी तक नहीं किए हैं तो। और हर एग्ज़ाम के लिए current affairs आजकल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सरकार भी आपको तभी नौकरी देगी जब सोचेगी कि अच्छा सामने वाले को आसपास का थोड़ा बहुत जानकारी है। तो इसीलिए आप लोग सेशन को थोड़ा सा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बहुत सारे current affairs पढ़ेंगे, आपके लाइफ में आसपास क्या हो रहा है। और न्यूज़पेपर जितने बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है, मेरे क्लास के पहले थोड़ा बहुत न्यूज़पेपर आप देख लें। अगर आपने शुरुआत जस्ट की है न्यूज़पेपर से तो आप एक काम करें, सर एक सेकंड, कौन करें व्यूअर्स, हाँ, तो आप एक काम करें कि आप बस शुरुआत करें टाइम्स ऑफ इंडिया से। क्यों हम कह रहे हैं Times of India? Times of India वालों ने मुझे पैसा दिया ये बोलने के लिए नहीं, इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उसकी इंग्लिश थोड़ी सी इजी है कंपैरेटिवली, और उसमें आपको इंग्लिश के साथ साथ न्यूज़ भी मिल जाएंगे। न्यूज़ तो सारे पेपर में कवर होता है, ऐसा नहीं है, एक दिन लेट या जल्दी कवर हो ही जाते हैं। लेकिन और साथ ही साथ आप हिंदुस्तान टाइम्स भी पढ़ सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। बहुत लोग सोचते हैं कि हिंदुस्तान टाइम्स में ज़्यादा पेज रहता है, नंबर ऑफ पेजेस ज़्यादा रहते हैं, तो वो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि मैम थोड़ा बहुत जो बेसिक है वो हम पढ़ चुके हैं, अब ऐसा कौन सा न्यूज़पेपर पढ़े जिससे और मेरा इंग्लिश डेवलप कर जाए, तो उसके लिए आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि मैम अब ना हम प्रो लेवल में जा चुके हैं, अभी अंग्रेजी अंग्रेजी का ज़्यादा कोई टेंशन है नहीं, तो आप द हिंदू पढ़ना शुरू कर दीजिए, लेकिन पेपर पढ़ना शुरू करें। चले बढ़िया। तो इसके साथ साथ हम लोग आज का स्टार्ट करते हैं। वैसे आपको पता ही है 77% डिस्काउंट वाई तीन सौ बत्तीस, और आज आप सारे टेस्ट सीरीज जो है वो 99 रुपीज़ में ले सकते हैं। उस पर भी आपको सिर्फ 99 रुपीज़ में वाई तीन सौ बत्तीस कोड यूज़ करने पे कोई भी टेस्ट आपको 99 रुपीज़ में मिल जाएगा, ठीक है। तो very good morning, very good morning everyone. तो पहले शुरुआत करते हैं बजरंग बली की जय बोल के। सैटरडे को हनुमान जयंती था, आप सभी लोग जानते हैं। तो सबसे पहला न्यूज़ जो है वो ये है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने अनवील किया है 108 फीट लंबा स्टैचू हनुमान जी का मोरबी गुजरात में हनुमान जयंती के अवसर पे। तो सैटरडे को जो हनुमान जयंती है, 108 फीट लंबा स्टैचू इनका अनवील किया गया। Second of four, the statue is the second of four statue being set up in the four direction across the country as a part of Hanuman Char Dham. ये बहुत सुंदर बात है कि ये डिसाइड किया गया है कि देश के चारों ओर हनुमान जी की मूर्ति को रखा जाएगा और अभी तक ये दूसरी मूर्ति है। पहली मूर्ति कहाँ है? पहली मूर्ति नॉर्थ में है, तो झाकू हिल्स जो आपका शिमला में है, यहाँ पे आपकी पहली मूर्ति है। और अब हम लोग वेस्ट आ चुके हैं, साउथ और ईस्ट जो है वो बची हुई है। तो ये 2010 में ही बनी थी। अब ऐसा मत सोचिएगा कि सिर्फ मोदी जी ही कर रहे हैं, 2010 की ये मूर्ति है और अब ये सेकंड मूर्ति 108 फीट लंबी हो गई है। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं रोज़ एक ड्रोन और ये सब हम लोग बात करते ही हैं, तो ये भी कुछ खतरनाक टाइप सा लग रहा है। क्या ये इंडिया से रिलेटेड है? क्या लगता है अगर मान लो कि तुम जाओ एग्ज़ाम में और तुमको ये फ़ोटो दे दिया जाए और बोला जाए कि भाई अब इस पे कहानी लिखो तो क्या होगा, है ना? लोकेश, निधि, राजीव, सोनम जी, राहुल, गगन, अगर मान लीजिए इस पे कहानी लिखने को मिले तो क्या लिखेंगे आप? तो देखते हैं क्या न्यूज़ है। देखिए, इजराइल ने टेस्ट किया है iron beam laser missile defence system है। इजराइल भी अलग ही प्रो लेवल पे जा रहा है। तो यहाँ पे new laser missile defence system, बहुत बहुत शुक्रिया कंप्यूटर जी, कंप्यूटर जी आ चुके हैं और मेरे एक समस्या को दूर कर चुके हैं। चलें बढ़िया। तो यहाँ पे iron beam, iron beam new laser missile defence system है और ये जो है ये आपका राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम का पार्ट है। आयरन बीम याद रखेंगे इजराइल। नेक्स्ट, नेक्स्ट आप देख सकते हैं के के पटेल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल। अच्छा, तो ये हॉस्पिटल काफ़ी ज़्यादा सुपर स्पेशलिटी है। देखते हैं क्या न्यूज़ है। तो भुज में, भुज कहाँ है? गुजरात में। आजकल न्यूज़ में गुजरात बड़ा रह रहा है, अच्छा याद करने के लिए आसान रहेगा हर चीज़ में गुजरात। तो भुज में के के पटेल सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल अभी मोदी जी ने डेडिकेट किया है देश को। तो यहाँ पे क्या है, 200 बेड है, ठीक है, और कोई भी चीज़ का आप इलाज करवा सकते हैं क्योंकि सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है। बिल्ड किसके द्वारा किया गया है? श्री कच्ची लेवा पटेल समाज भुज द्वारा, जो कि चैरिटेबल है, उनके द्वारा इसको बिल्ड किया गया है। Next news, government surpass its, देखिए थोड़ा सा सुन लीजिए फिर अभी 40 क्वेश्चंस भी बनाएंगे, डोंट वरी। मेरे आपके कोचिंग की बुक कैसे मंगवाएं हम? रुपेंद्र रावत खांडवा से। कोचिंग की बुक हम बता देते हैं कैसे मंगवाना है, क्लास में बने रहिए, अंतिम में हम सब बात बताते हैं। गवर्नमेंट ने सरपास किया है फाइनेंशियल ईयर 2022 के लिए असेट मोनेटाइजेशन टारगेट 96,000 करोड़। तो जो इनका road, power, coal, mineral mining है are among the industries made more significant contribution. तो ये जो भी इनका असेट है उनको ये डिसइन्वेस्ट करेंगे काइंड ऑफ, और चाहेंगे कि इनका जो ट्रेजरी है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आ सके। तो जिस चीज़ के लिए ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है इस सरकार को कि ये लोग गवर्नमेंट का असेट बेच रहे हैं, बस उसी से रिलेटेड कुछ न्यूज़ है, यही समझ लीजिए। चले अगला नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है एक सेकेंड। तो नेक्स्ट जो है India got elected in four UN UNESCO cos bodies. तो बेसिकली ये जो आपका इकोनॉमिक सोशल कल्चरल राइट है, सोशल डेवलपमेंट है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, science and technology for development है, भारत इस चार बॉडी में इलेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट न्यूज़ जो है आपका वो ये है कि बीसवां India France joint staff talks होगा पेरिस में। पेरिस में भारत और फ्रांस के बीच में बायलेटरल डिफेंस कोऑपरेशन मैकेनिज्म को और बढ़ावा देने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए बीसवां टॉक होने वाला है। Nice warm and courteous setting इसका हुआ है सेटअप पेरिस में। तो अब तो मोदी जी जा सकते हैं घूमने। चले बढ़िया। तो अब कुछ क्वेश्चंस को हम लोग कर लेते हैं ताकि आपका मूड थोड़ा फ्रेश हो जाए, क्योंकि मंडे मॉर्निंग है, ऐसे ही आप लोग हेक्टिक मूड में रहते हैं। तो क्वेश्चंस करते हैं। कैपिटलाइजेशन में आएगा या रेवेन्यू में? तो ये रेवेन्यू में तो नहीं आएगा, ठीक है। देखिए वर्ल्ड आर्ट डे पूछा जा रहा है, वर्ल्ड आर्ट डे, तो आर्ट यानी कि कला, ठीक है। 15 अप्रैल को इंटरनेशनल एसोसिएशन आर्ट एनजीओ है जो कि पार्टनरशिप किया है यूनेस्को के साथ और मना रहा है वर्ल्ड आर्ट डे। 2012 में सबसे पहले इसको मनाया गया था। और इस दिन क्यों मनाया जाता है कि लियोनार्डो दा विंची, जिन्होंने मोनालिसा को पेंट किया, काफ़ी ज़्यादा फेमस पेंटिंग है, लियोनार्डो दा विंची ने इनको पेंट किया और इस दिन से वर्ल्ड आर्ट डे मनाया जाता है। अगर आप में भी कोई कला है तो उसका प्रदर्शन किसी दिन कीजिएगा पेड क्लास में, हम तो देखते ही हैं, मतलब कुछ ना कुछ। एक बहुत अच्छा स्टूडेंट था मेरा एफ कैट में, तो उसका मतलब अभी उसको एग्ज़ाम नहीं देना था, वो कॉलेज ही में था, तो बहुत अच्छा रैप करता था और बहुत सोशल टॉपिक्स पे बहुत अच्छा उसका रैप था, है ना। तो जो लोग उस बैच में थे उनको याद होगा।
India's first community museum has been inaugurated in, तो ये कहाँ पे बनेगा? लेह, कारगिल, जम्मू या श्रीनगर? कम्युनिटी म्यूजियम कहाँ बनेगा? तो ये लेह लद्दाख में बनेगा, भारत का पहला कम्युनिटी म्यूजियम। इसको याद रखिएगा कि ये यहाँ बनने वाला है। कम्युनिटी कोलैबोरेशन किसके साथ है? नेशनल म्यूजियम इंस्टीट्यूट जो कि न्यू दिल्ली में है, Ladakh autonomous hill development council जो कि लद्दाख में है, ये दोनों मिला के बना रहे हैं कम्युनिटी म्यूजियम। अगला क्वेश्चन, आप लोग आंसर थोड़ा कम दे रहे हैं इसलिए मज़ा थोड़ा कम आ रहा है, जैसे ही आंसर का तादाद और स्पीड बढ़ेगा मज़ा आने लगेगा। Who has become the second Indian cricketer to score दस हज़ार रन इन टी ट्वेंटी? क्या लगता है किसने मारा होगा दस हज़ार रन, सेकंड प्लेयर? तो रोहित शर्मा जी, विराट कोहली के बाद सबसे पहले दस हज़ार टी ट्वेंटी में विराट कोहली, रोहित शर्मा जी टी ट्वेंटी में सेकंड प्लेयर बन गए हैं, ठीक है। और इन्होंने ये अगेंस्ट पंजाब, ये तो मुंबई से खेलते हैं आप जानते ही हैं, पंजाब के खिलाफ ये स्कोर अपना बना लिया है। और ओवरऑल पूरे दुनिया में ये सेवेंथ ऐसे बैट्समैन बन गए हैं जिन्होंने दस हज़ार रन मारे हैं टी ट्वेंटी में। अगर पूछा जाए कि who has become the fastest Indian player to hit hundred sixes in the history of IPL, तो सौ छक्के मारने वाले सबसे फास्टेस्ट इंडियन प्लेयर कौन बन गए आईपीएल में? बस ये सवाल आएगा तो आप क्या बोलेंगे? ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या जी, जो कि गुजरात नया टीम बना है, टाइटंस के कैप्टन है, इन्होंने फास्टेस्ट धुआंधार सौ छक्के मार दिए हैं। और अभी जो क्लैश हुआ था सनराइजर हैदराबाद के साथ, उसमें इन्होंने ये किया है, राइट। लग रहा था कि ये जीतेंगे, चलिए बढ़िया। तो नेक्स्ट है कि vice president M Venkaiah Naidu has presented the International Gandhi Award for Leprosy 2021 to whom? तो ये कुष्ठ रोग के लिए इनको अवार्ड मिला है, उसके संबंधित काम करने के लिए। गाइज एक बार सेशन को लाइक कर देंगे आप लोग, आधे लोग लाइक किए। तो ये किसको मिला है? Vice president M Venkaiah Naidu ji ने ये award International Gandhi Award for leprosy, leprosy यानी कि कुष्ठ रोग, डॉक्टर भूषण कुमार जी को दिया है, जो कि चंडीगढ़ के हैं। इंस्टीट्यूट नॉमिनेशन इंडिविजुअल कैटेगरी, और अगर इंस्टीट्यूट कैटेगरी में देखा जाए, देखिए ये सब जो नया नया चीज़ आता है न्यूज़ में ये पूछा जाता है, तो ये एक इंडिविजुअल कैटेगरी में दिया गया डॉक्टर भूषण कुमार जी को। और अगर इंस्टीट्यूट कैटेगरी में देखा जाए तो सहयोग कुष्ठ यज्ञ ट्रस्ट, ये गुजरात का है, यहाँ पे इनको मिला है। ये लोग रिकॉग्नाइज काम कर रहे हैं कुष्ठ रोग से समस्या को दूर करने के लिए, ठीक है। अगला न्यूज़ क्या है?
देखिए एक फेस्टिवल है, तो बेसिकली आसाम का न्यू ईयर फेस्टिवल है रंगोली भोग बिहू। तो बिहू आपको पता है कि ये जो चौदह, तेरह, चौदह, पंद्रह अप्रैल के आसपास है, तो असम में बिहू, फिर बिहार में सतवानी और फिर पंजाब में वैसाखी, फसल कट की कटाई होती है बेसिकली इस, इस दिन राबी फसल जो होते हैं उसकी कटाई होती है, तो इसीलिए हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, अच्छा फसल कटा उसके लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। India will host the street child cricket world cup in 2023। तो इंडिया जो है, अभी आप जानते हैं कि भारत में हर घर में सचिन तेंदुलकर है, क्रिकेट तो सबको ही खेला ही होगा, क्रिकेट का अपना रूल होता है गली का, है ना। यहाँ पे अगर आप बहुत अच्छा शॉट मार के बॉल को बाउंड्री के उधर पहुँचा देंगे तो आपको रन सिक्स नहीं मिलता है, आपको उल्टा बॉल का पैसा देना पड़ता है और आप आउट भी हो जाते हैं। तो इस टाइप के रूल्स होते हैं क्रिकेट में, अगर आपने कभी गली क्रिकेट खेली हो तो। और यहाँ पे एक और रूल होता है जो कि काफ़ी अच्छा होता है जिनके लिए, जिनके पास बैट है, वरना उनके लिए ख़राब है, कि अगर जिसका बैट है उसने मन चाही बैटिंग कर ली और नहीं की, उसके पहले वो आउट हो गया, तो वो अपना बैट लेकर स्वयं घर की ओर प्रस्थान कर सकता है, मैच उसी समय ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए जब हमने क्रिकेट खेला था तो जिसका भी बैट होता है उसको मन चाहे उसका बैटिंग करवा दिया जाता है, फिर वो आराम से फील्डिंग और बॉलिंग करता है। चलें बढ़िया। हाँ, फुटबॉल पसंद है, सही बात है, टिप आउट भी करते हैं, सही बात है। और अगर कीचड़ में बॉल चला गया तो फिर बस अब एक सप्ताह के लिए मैच जो है वो डिले हो जाता है। India is ready to host street cricket, तो स्ट्रीट क्रिकेट होगा यहाँ पे, बाईस टीम आएगी अलग सोलह कंट्री से, यानी कि दूसरे देश का भी कंट्री का गली होता है। खैर इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो नेक्स्ट आप देख सकते हैं headquarter MC and IIT Madras, memorandum of understanding between headquarter of MC and IIT Madras. हाँ हाँ, तो आप लोग सबका बचपन सेम ही होता है यार, देखो मुझे पता है, मेरे साथ हम लोग के यहाँ तो ऐसा भी होता था कि लड़ाई झगड़ा चल गया तो बैट से ही टकाटक फिर आदमी बॉलर बन जाता था, जो तेज मारेगा वो बॉल लाएगा। हाँ, नाली नाली वाला कंसेप्ट तो हमको पता ही है, नाली में से भी वही निकालेगा और बॉलर के ऊपर फेंकेगा, राइट। एक और खतरनाक गेम होता था कॉस्को बॉल से। अगर Cosco ball, Cosco ball actually अब तो बहुत कॉमन हो गया है, हमारे टाइम में बहुत महंगा चीज़ था। मतलब कॉस्को बॉल के लिए पांच घर का पांच बच्चा पाँच पाँच रुपया देता था, पच्चीस रुपये तीस रुपये का एक बॉल आता था। तो उससे हम लोग एक और गेम खेलते थे, बम्पा स्टिक। फिर जिसके पास भी मोहल्ला में जिससे भी जो खुन्नस है वो बम्पा स्टिक में वो पूरा अपना उसको एंगर मैनेजमेंट की तरह यूज़ किया जाता था, वो निकल जाता था। फिर और अगर गलती से कॉस्को बॉल नहीं और प्लास्टिक बॉल से कोई बम्पा स्टिक खेला तो खैर, एक और गेम होता था पिट्टो, तो पिट्टो भी बहुत खतरनाक गेम है। तो इस तरह के इंडिया के जो बच्चे हैं वो इसीलिए इतने सॉलिड हैं क्योंकि ऐसे गेम खेले। लेकिन आप सब बच्चे पे तो हम सच बताएं, मेरा भी खुद का कज़न ये सब रहता है तो हमको तरस आता है क्या ये लोग खेलेगा। हम लोग के टाइम था जो बाल फेंका फेंकी, झोंटा नोचा नोची। खैर, तो अब है इंडियन एयरफोर्स IAF IIT Madras ने साइन किया है। क्या कर रहे हैं ये लोग? टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट कर रहे हैं, ये लोग भी खेल ही रहे हैं, ठीक है। फाइंडिंग इंडिजीनियस सोल्यूशन, तो जो भी हमें समस्या आएगा उसका हम देश में ही उसका सॉल्यूशन निकालेंगे और आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे। आईआईटी मद्रास और इंडियन एयरफोर्स, चलें बढ़िया। हाँ, जो तेज मारेगा बॉल निकाले, ठीक है, stamp bowler, same childhood ma'am, लेकिन अब तो सब पीने पीने में ही लगे हुए रहते हैं, फोन में लगे रहते हैं। अच्छा, ये फोन बोल रहा है, वो ओ को गलती से आई लिखा है, ठीक है। आप पबजी खेलता है खाली, सही बात, ठीक है। तुम लोग एकदम चाइल्डहुड में चले गए हो, आ जाओ, नॉस्टैल्जिया में नहीं जाओ, आ जाओ वापस। द गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड ने सेटअप किया है हिम पहाड़ी स्कीम, ये एक्स सर्विसमैन और यंगस्टर के लिए। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग कोऑपरेट करेंगे यूनियन गवर्नमेंट के साथ और इस स्कीम में जो ex serviceman in areas bordering the state, इनको ये सेटल करने का कोशिश कर रहे हैं कि सारे लोग वापस उत्तराखंड आए, दूसरी जगह ना भाग जाएं, ठीक है। कोटक महिंद्रा बैंक, कोटक तीस रुपए कॉस्को में भर भर खेला जाएगा। फट जाता था तो पता है उसको इतना रोया जाता था, उसमें कागज ऐसे लगा के उसके मुंह में। कॉस्को का अपना क्रेज था एक टाइम में, ठीक। तो ये कोटक महिंद्रा बैंक है। Kotak Mahindra Bank has launch the Kotak FIN, a new enterprise platform designed specially for business banking and corporate clients. ठीक है, तो ये लोग अपना नया सब सेटल कर रहे हैं, FYN शुरू कर रहे हैं ताकि नया बिजनेस और कॉर्पोरेट क्लाइंट्स को ज़्यादा इजी मिले और कोशिश करें कि सब कुछ डिजिटल हो जाए। बस यही कहानी है। अब ये बड़ा हैंडसम से इंसान है, हैंडसम के साथ साथ अमीर भी है, है ना। ऐसा वैसा अमीर नहीं है कि ऐसे ही मौसा जी और फूफा जी से ज़्यादा अमीर है। यहाँ पे ये दुनिया के सबसे अमीर आदमी है गाइज, कम ऑन। तो ये टेस्ला है, टेस्ला के ओनर हैं, स्पेस एक्स के ओनर हैं एलॉन मस्क। मतलब भगवान ने सब कुछ ही दे दिया है ना, मतलब हैंडसम भी है और ठीक है। तो ये इनका जन्म हुआ था पेटोट्रस साउथ अफ्रीका में, ठीक है। और ये एक South African born American entrepreneur है जिन्होंने फाउंड किया पेपल को और स्पेस एक्स को। और फिर टेस्ला जानते हैं आप, सीईओ हैं टेस्ला के, कार कंपनी है। अगर आप लोगों ने फिजिक्स पढ़ी है तो हमको बताइएगा कि टेस्ला किस चीज़ की यूनिट है। ओके, हाँ रॉक रॉक तुम भर सकते हो फॉर्म, ठीक है। हाँ बायोग्राफी इंकरेजिंग है। टेनिस से ज़्यादा तो कॉस्को बॉल का क्रिकेट खेलते हैं, सही बात है। हाँ सही है। तो चलें अब सवाल का जवाब दो यार, तुम लोग क्या कर रहे हो? मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट है, शायद भी लगाए हैं इसमें। अच्छा, टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट है। सरफेस टेंशन का डायमेंशन क्या होता है वैसे, अगर आप लोगों को पता हो? चुंबक अभिभावक, ठीक है, टेस्ला। विद्युत तीव्रता, अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड हमको जहाँ तक याद है, I am not very sure, कुछ ऐसा था ना, force is equal to B I L, तो उसमें कुछ ऐसा था कि इस टाइप का ये फोर्स रहेगा, ये आपका करंट है और ये मैग्नेटिज्म है, right hand Fleming right hand rule, कुछ ऐसा था ना। तो वेरी गुड। और ये तीनों जो है एक दूसरे से 90 डिग्री पे रहता है, force is equal to B I L, जहाँ पे बी जो मैग्नेटिक फील्ड है, आई जो है वो करंट है, एल, एल क्या था देखिए भूल रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ टेस्ला का यूनिट था बी का। बढ़िया। तो न्यूज, अब पहले हम क्वेश्चन देख लें कि who has been awarded as the Sir Richard Hadlee medal at New Zealand cricket award. तो ये कौन है? टिम साउदी है। टिम साउदी, इनको ये अवार्ड मिला है, न्यूजीलैंड के पेस बॉलर हैं। हम, अगर आप यकीन नहीं मानिएगा तो हम भी अच्छा बॉलिंग करते थे एक ज़माने में, यॉर्कर, यॉर्कर करते थे। शोएब अख्तर हमको बहुत पसंद था, तो हमको पेस बॉलर ज़्यादा अच्छा लगता था स्पिनर से। आप लोग भी बताइएगा आप लोग को स्पिनर ज़्यादा पसंद है या पेस बॉलर, ठीक है। और बाकी भी अवार्ड्स मिले हैं, ये आप देख लीजिए यहाँ पे। International women T twenty player Sophie Devine, men player Trent Boult, super smash player of the year यहाँ पे मिला है एमिला केर को, और men's super smash player of the year मिला है माइकल ब्रैकवेल को, player of the moment Ross Taylor और international women ODI Amelia Kerr को मिला है। चलिए बढ़िया, और भी अवार्ड्स हैं कुछ, आप देख सकते हैं इनको, ऐसे आप लोगों को याद ही होगा। चलिए, प्रधानमंत्री जी ने इनॉग्रेट किया है प्रधानमंत्री संग्रहालय। तो देखिए यहाँ पे म्यूजियम बनेगा, तीन मूर्ति जो है, तो बेसिकली यहाँ पे जितने भी हमारे प्रधानमंत्री हैं उनका यहाँ पे स्टैचू बनेगा। कहाँ पे बनेगा ये? ये आपका बनेगा कहाँ? दिल्ली में, ऑब्वियस बात है। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने प्रधानमंत्री संग्रहालय, प्रधानमंत्री म्यूजियम को 14 अप्रैल 2022 ऑन द ओकेजन ऑफ एक सौ बत्तीसवां बर्थ एनिवर्सरी ऑफ भीमराव अंबेडकर जी, आज़ादी के अमृत महोत्सव में यहाँ पे 14 हमारे देश के प्रधानमंत्री को ट्रिब्यूट दिया है।
Okay, next question, who has won prestigious Reykjavik Open chess tournament? देखिए अब इसको भी हम लोगों ने पढ़ा था उस दिन, अगर आपको याद है तो आप बताइए कि ये किसको मिला है। Very good, very good, R Praggnanandhaa ji को मिला है, एक छोटा सा बच्चा, तो इसको मिल गया है, इनको मिल गया है रेकजाविक ओपन चेस टूर्नामेंट। और जैसा एक स्टूडेंट बता रहे थे कि आइसलैंड का कैपिटल है, बहुत सही बात है। और यहाँ पे ये 16 साल के बच्चे हैं जिन्होंने इसको जीत लिया मेडल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेशनल कम्युनिटी फॉर माइनॉरिटीज़, तो यहाँ पे जो चेयरपर्सन है यानी कि अध्यक्ष हैं, इन ये बन गए हैं, रीअपॉइंट हुए हैं, तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है इकबाल सिंह लालपुरा, ठीक है। तो आईपीएस कैडर, पंजाब कैडर के ये आईपीएस ऑफिसर रह चुके हैं और चेयरपर्सन है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी के। लालपुरा जी को पहली बार 2021 में इनको अपॉइंट किया गया और फिर से अब ये यहाँ पे अपॉइंट हो गए हैं, ठीक है। जीडीपी ऑफ इंडिया 2022-23 में वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग कितना रहेगा? आर्मी की एग्जाम जैसे होगी आपको पता चल जाएगा। क्या हो गया तुमको? चार अप्रैल को, चार सितंबर को CDS का एग्जाम है। Northern most capital of world, ठीक है, आइसलैंड। आर्मी की एग्जाम्स, आर्मी की कौन से एग्जाम पूछ रहे हैं बच्चे कि आर्मी की एग्जाम कब होगी? चार सितंबर को आपका CDS का एग्जाम है, अगस्त में आपका CAPF का एग्जाम है, AFCAT भी बहुत जल्दी होने वाला है। और कौन सा बताएं कब होने वाली है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि भाई आठ परसेंट तक तुम बढ़ जाओगे आगे, तो हम लोग भी खुश हो गए। लेकिन देखिएगा फिर से रिपोर्ट आएगा, फिर से कुछ और कहा जाएगा। खैर, तो अभी हम लोगों को बोला गया था कि सात परसेंट, लेकिन अब बोल रहे नहीं भाई तुम आठ परसेंट बढ़ोगे, तो हम लोग बोले चलो ठीक है। असम का कैपिटल दिसपुर है, लेकिन वहाँ का आईआईटी गुवाहाटी है, काफ़ी अच्छा है। हमारे भी एक जान पहचान वाले ने यहाँ से मैथ्स एंड कंप्यूटिंग में किया था बीटेक, और बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट है आईआईटी गुवाहाटी ने टीम अप कर लिया है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, है ना। एक सेकेंड, हमको लगा कि हमको छींक आने वाला है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, ठीक है। ये ये भी एक दर्दनाक चीज़ है। तो यहाँ पे national thermal cooperation power cooperation ने आईआईटी गुवाहाटी के साथ टीम अप किया है और highly energy efficient CO2 collection system, CO2 को कलेक्ट करने के लिए लोग डिजाइन कर रहे हैं, एक पावर प्लांट बना रहे हैं। ओके, चले अगला सवाल। इंडियन एयरफोर्स ने एमओयू साइन किया है आत्मनिर्भर भारत को एक्सेलरेट करने के लिए। क्या आप बता सकते हैं, क्या आपने सुना है, क्या हमने अभी आपको पढ़ाया है कि किस आईआईटी के साथ?
CISF की क्लास मेरी पेड में चल रही है तीन बजे। तो ये आईआईटी मद्रास के साथ इंडियन एयरफोर्स ने अभी अभी इंडिजीनियस डेवलपमेंट्स करने के लिए आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ाने के लिए काम किया है। हिम पहाड़ी स्कीम, हिम पहाड़ी स्कीम एक्स सर्विसमैन और यंगस्टर के लिए है। किस स्टेट का ये स्कीम है? नागालैंड, सिक्किम, उत्तराखंड या मणिपुर? तो देखिए यहाँ पे एक सर्विसमैन और यंगस्टर को कहा जा रहा है कि जो लोग माइग्रेट कर रहे हैं उत्तराखंड के बाहर उनको रोका जाए और बोला जाए कि नहीं, आप उत्तराखंड में ही हिम पहाड़ी में निवास करें। बढ़िया। एमओयू बीपीसीएल और renewable energy and green hydrogen plant. तो देखिए हम आपको शायद ये फ्राइडे को पढ़ाए थे कि बीपीसीएल ने अभी अभी ऐसा किया है कि ये ग्रीन स्टील बनाएंगे और हाइड्रोजन प्लांट का यहाँ सेटअप होगा। ये सब कहाँ होने वाला है? तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने और भारत पेट्रोलियम कोऑपरेशन लिमिटेड ने ये पावर प्लांट यानी कि ये स्टील का मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, ग्रीन स्टील का हाइड्रोजन प्लांट से इसका सेटअप करने का बात किया है, तो उड़ीसा हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आपको याद होगा कि Agartala smart city limited ASCL which organization has sanctioned rupees 551 crore for three specific projects? ये कौन सा है? ये है Asian development bank. Asian development bank ने अभी अभी कहा है कि पाँच सौ इक्यावन करोड़, पाँच सौ फाइव हंड्रेड फिफ्टी वन करोड़ का यहाँ पे क्या करने वाले तीन स्पेसिफिक प्रोजेक्ट्स लाएंगे। कहाँ? अगरतला स्मार्ट सिटी लिमिटेड में, और ये 15 stretchers at the cost of 444 crore का यहाँ पे बात हो रहा है। ठीक है। Mashreq Neo has tied up with which bank to enable the NR accounts for Indian in UAE? तो बेसिकली एक कंपनी है, इसने एक बैंक के साथ टाई अप किया है कि वो इंडियंस जो कि यूएई में रहते हैं उनके लिए एनआर एनआर अकाउंट खोला जाए। तो बेसिकली इन्होंने फेडरल बैंक के साथ टाई अप किया है कि नॉन रेसिडेंट जो अकाउंट है इंडियंस का यूएई में उसको ये खोला जाए और नियो ऐप के इस्तेमाल के साथ ये हो रहा है। ठीक है। हेयर योरसेल्फ, ये एक बुक हम बताए थे आपको कि अपने आप को सुनो, दुनिया बहुत कुछ बोलेगी, दुनिया का काम है बोलना, लेकिन आपको क्या करना है, क्योंकि ये लाइफ भगवान ने आपको गिफ्ट की है, किसी और को तो दी नहीं है कि किसी और के लिए तुम जी के बर्बाद कर दो। तुमको क्या करना है, क्योंकि एक दिन तो सारे लोग ही जाएंगे, लेकिन उसके पहले आप क्या करना चाहते हो उसके लिए आपको अपने आप को सुनना पड़ेगा। ये किताब किसने लिखा है? तो आपको याद होगा कि प्रेम रावत जी ने इस किताब को लिखा है, हेयर योरसेल्फ, और द न्यूयॉर्क टाइम जो कि बेस्ट सेलर बुक्स को पब्लिश करता है 58 कंट्री में, पांच अलग अलग लैंग्वेज में इसको इन्होंने पब्लिश किया है ताकि ये लोगों के पोटेंशियल को और रिकॉग्नाइज करने में काम करे।
अरे इतना किताब पढ़ने का क्या ज़रूरत है, इतने बार तो हम ही तुमको बताते हैं कि जितना तुम जो भी ड्रीम सोच रहे हो, तुम एलॉन मस्क बनने का भी सोच रहे हो ना, या उससे भी बेटर, तो वो पोटेंशियल तुम्हारे अंदर है। बस बात यह है कि तुम उस एनर्जी को एक जगह लगाओ। कभी कभी तुम्हारा एनर्जी इधर उधर जाता है, मम्मी कुछ बोल दी तो पहले मम्मी से झगड़ा कर ले, रिश्तेदार कुछ बोल दिया तो उससे ही झगड़ा पहले निपटाइए ले इसको, तब बताते हैं आगे। फिर आप लोग का तो एक रिलेशनशिप वाला भी फंडा होता है, तो वो भी वो ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि अगर एक दिन कोई गुस्सा आ गया तो आपका भी दिन खराब हो जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ जो है थोड़ा सा तपस्या करना पड़ेगा, अपने चैनल को, अपने पूरे एनर्जी को एक जगह आपको थोड़ा चैनलाइज करना पड़ेगा, ठीक है। तो एनएसओ ये हम बता चुके हैं कि मार्च में इंडिया कितना परसेंट पे ग्रो करेगा, तो 6.07% का बात किया जा रहा है। हाँ भाई मेरे बाबू ने खाना खाया, भाई मम्मी पापा का भी सोच लो यार, है ना, वो उसके मम्मी पापा तो उसको खाना खिला ही देंगे। ऐसा भी होता है, लोग बोलते हैं कि हाँ मैंने खाना नहीं खाया, लेकिन वो खा चुके होते हैं, तो कोई आपके लिए भूखा है नहीं। तो तुमको अगर उसको लाइफ टाइम खाना खिलाना है तो अभी अभी पढ़ाई कर लो, ठीक है। चलें, which state team men title ने जीत लिया है seventy first senior national basketball championship. हाँ एक और चीज़ हम एडवाइस करेंगे कि अगर आपको लगता है कि आप में बहुत एनर्जी है, मैडम पढ़ाई is just a like very small thing for me, piece of cake, तो जो एनर्जी है ना वो या तो आप कुछ सीखने में लगा दीजिए, जैसे गिटार सीख लो, लड़की जल्दी पढ़ती है, हाँ गाना सीख लो, या फिर कोई अच्छा स्पोर्ट्स खेलो। इसमें तुमको पता है तुम्हारा माइंड बहुत एक्टिव होगा और वो माइंड एक्टिवनेस तुम्हारे पढ़ाई में काम देगा। तो जैसे यहाँ बास्केटबॉल का बात हो रहा है, हाइट के लिए बड़ा अच्छा गेम है। Tamil Nadu defending defeated defending champion Punjab, तो पहले पंजाब के पास था, अब तमिलनाडु के पास है। Award, who has been appointed as the brand ambassador by the East Indian Market Lord. तुम लोगों को बड़ा हंसी आएगा ये सब बात करने में, ठीक है। मोटी हो जाएगी फिर, हम तो नेशनल प्लेयर हैं मैम, वेरी गुड। चैतन्य मुझे पता है आपके बारे में ये बात जी, वो ध्यान देना होगा वरना मैकेनिकल की तरह सिंगल <laughs> ठीक है। डिस्ट्रिक्ट खेले हैं राजा मिश्रा जी क्रिकेट में, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट एक्सीलेंट। तो कंटिन्यू करो, ऐसा मत सोचो कि यार अब ख़त्म, कंटिन्यू करिए उसको, क्योंकि पता है देखिए सरकारी नौकरी में एक बहुत अच्छा चीज़ होता है, टैलेंट सब में होता है, उसको एक प्लेटफॉर्म चाहिए, है ना। अब सबको ही वो एक नहीं कौन रितु सिंगर थी, पन, सलमान खान उनको काफ़ी बढ़ावा दिए, तो सबका किस्मत उनकी तरह तो है नहीं कि आप लोग कहीं पे भी रोड पे गाना शुरू कीजिए और आपको बढ़ावा मिल जाए, नहीं। लेकिन अगर आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाता है तो आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाएगा। जैसे आप बोल रहे हैं कि क्रिकेट खेलें, बास्केटबॉल खेलें, हाँ, रानू रानू मंडल, तो सबका वैसा तो है नहीं किस्मत। तो उससे क्या होगा कि आपको एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। अगर जैसे आप देखते हैं रणजी में सर्विसेज वाले जीतते हैं, तो सर्विसेज वाले कौन होते हैं? गवर्नमेंट जॉब वाले ही होते हैं ना, जो कि जो अच्छे प्लेयर होते हैं उनको टीम में डाल दिया जाता है। यहाँ तक कि जैसे हमारे घर में आ, मेरे जो ग्रैंडफादर है वो रेलवे में थे, तो वहाँ पे क्या होता था कि जो भी बहुत अच्छी अच्छी सिंगर थी, जिनकी जैसे मान लीजिए उनकी वाइफ भी बहुत अच्छी सिंगर है, कोई ऑफिसर है उनकी वाइफ सिंगर है, तो उनको बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म मिला। और फिर बहुत जगह मतलब सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ तो वो लोग वहाँ पे अपना प्रेजेंटेशन की, कत्थक की। तो ये इस तरह का ना ही सिर्फ आपको, आपके फैमिली को भी एक प्लेटफॉर्म मिलेगा गवर्नमेंट जॉब से। इसलिए कहते हैं पढ़ लो। चलिए, तो इतना भाषण हम दे दिया, ऐसे तो हम बोलते नहीं है कुछ। बोलेगा मैम रोज़ बोलती है, लेकिन बोलती है कि हम बोलते नहीं है, ठीक है। सौरव गांगुली जो है इस करंटली बीसीसीआई प्रेसिडेंट, यही बन गए यहाँ के ब्रांड एम्बेसडर, बहुत बढ़िया बात है। थीम पूछा जा रहा है सबका विकास, सबका विकास के बारे में थीम पूछा पूछा जा रहा है, महाक्विज है ना। फिटनेस से ज़्यादा ध्यान देते हैं, करियर पे फोकस, पर्सनालिटी अच्छी रहेगी, वाह वाह। अच्छे प्लेयर तो नहीं पर एजेड प्लेयर ज़्यादा होते हैं सर्विस की टीम में, इसलिए हार जाती है वो, तो तुम जाके ठीक कर दो ना, ठीक है। हाँ, very lovely, good morning RJ Chauhan ji. कच्चा बादाम वाले का किस्मत ज़्यादा अच्छा है, वो तो पक गया बादाम, तो ठीक है। यहाँ पे देखिए थीम क्या है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, यहाँ सबका विकास महाक्विज बात हो रही है, ठीक है। तो ये बेसिकली सबका विकास महाक्विज प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के बारे में बात हो रही है, ठीक है। अब कुछ न्यूज़ सुन लीजिए। देखिए ई नैम के बारे में पढ़िएगा क्योंकि बड़ा न्यूज़ आता है इसके बारे में। तो बेसिकली जो भी किसान होते हैं उनका मंडी का काम चलता है और वो ई नैम काम चलता है, नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट। पाँच साल हो गया है ई नैम को, ठीक है। तो ई नैम जो है सिक्स्थ एनिवर्सरी चल रहा है ई नैम का। ये पैन इंडिया इलेक्ट्रॉनिक ट्रेड है। मान लीजिए कि हम आलू उगाते हैं, आलू हम बिहार में उगा रहे हैं, लेकिन बिहार में हमको आलू का बीस रुपये किलो मिल रहा है, लेकिन यही आलू अगर हम तमिलनाडु में बेचें तो हमको साठ रुपये किलो मिलेगा। तो ये आलू जो हम वहाँ पे बेचेंगे और हमको साठ रुपये किलो मिलेगा, तो हम क्यों ना इसको तमिलनाडु में बेचें या जम्मू में बेचें, लेकिन हम बिहार में क्यों बेचेंगे? तो उसके लिए हमको ई नैम करना पड़ेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा थोड़ी है कि अब हम आलू लेके और वो निकल जाएं बस ऐसे ही गदर वाले सनी देओल के साथ और की तरह, और ट्रक में कहीं पे भी बेच दें। तो उसके लिए इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस करना पड़ेगा, यही है ई नैम, ठीक है। चलें बढ़िया, ये स्वामी विवेकानंद जी जैसे लग रहे हैं। चलें देखते हैं क्या न्यूज़ है। तो पुडुचेरी, एक सेकेंड गाइस, कंप्यूटर चाहिए, लोगो डबल हो गया और ये नहीं चल रहा, ठीक है। Puducherry LG inaugurated beach festival C Pondy. तो basically in the presence of chief minister N Rangaswamy, lieutenant governor Tamilisai Soundararajan ने पुडुचेरी फर्स्ट बीच फेस्टिवल को अभी अभी यहाँ पे इनॉग्रेट किया है, पौंडी 2022। चलें बढ़िया। फिर है next Punjab National Bank. Punjab National Bank के बारे में क्या बात है, कब स्टैब्लिश हुआ था? पंजाब नेशनल बैंक कब स्टैब्लिश हुआ था? तो पंजाब नेशनल बैंक जो है इसका 128 फाउंडेशन डे है। हाँ एक सेकेंड गाइस, ठीक है, 128 फाउंडेशन डे है। एमडी और सीईओ जो हैं उनका नाम है अतुल कुमार गोयल। बढ़िया। फिर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ गुवाहाटी के बारे में आप जान ही चुके हैं कि इन्होंने एनटीपीसी के साथ कंस्ट्रक्ट किया है highly energy efficient CO2 collection power plant. Next है कि आपको अगर इंटरनेशनल चैंपियनशिप ओडिशा हॉकी के बारे में जानना है तो क्या बात है कि मेंस वर्ल्ड कप 2023 भुवनेश्वर राउरकेला में होगा। ओडिशा के चीफ मिनिस्टर ने अनवील किया है लोगो 2023 मेन हॉकी वर्ल्ड कप का, और ये कहाँ पे होगा? कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में होगा। फिनो पेटीएम बैंक, फिनो पेटीएम बैंक ने बाई किया है 12.19% स्टेक पे पे स्प्रिंट पे स्प्रिंट प्राइवेट लिमिटेड का, और ये कहाँ पे है? ये दिल्ली में बेस्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके सामने है कि वर्ल्ड वॉइस डे, जो कि मेरा बहुत खराब हो, हो चुका है, ठीक है, मैंने देखा है ना कोल इंडिया की क्रिकेट टीम को रिटायरमेंट की एज में सब खेलते हैं। अच्छा कितना फिट रहेगा, अच्छा ठीक है, यही आलू सरकार खरीद ले तो खुद बेचे जन कल्याण की नीति से, सही बात है, तो उसी को तो एमएसपी कहते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस वही तो है। हाँ तो आवाज़ जो कि मेरे पास नहीं है, तो ये लिफ्ट योर वॉइस, अब और कितना हम लिफ्ट करें आवाज़ को अपने। खैर 16 अप्रैल को ये मनाया जाता है, तो लोग नहीं जानते हैं कि वॉइस का एक बहुत बड़ा रोल है। अब अमिताभ बच्चन को देख लो भाई, है ना, कि अब हाइट तो है ही उनके पास, लेकिन आवाज़ के कारण कितने फेमस हो गए हैं। तो कोई भी बात बोलिए तो थोड़ा आप लोग उसमें भार दे के बोलिए, या फिर अपने आवाज़ को थोड़ा ज़्यादा और भारी या गंभीर बना के बोलिए, तो क्या पता कि आपकी आवाज़ के कारण आपके बात का वेटेज बढ़ जाए। क्या पता हम बोले कि सेव द एलिफेंट किस दिन सेलिब्रेट होता है, 16 अप्रैल को होता है, तो आपको ये बात ज़्यादा याद रहे। लेकिन नहीं, हमको चिल्लाने का आदत है तो हम बोलेंगे कि तमिलनाडु का जो इक्वालिटी डे है वो कब होता है, वो होता है 14 अप्रैल को। तो तीन बात तीन तरीके से बोला जा रहा है, क्यों? क्योंकि वॉइस डे 16 अप्रैल को होता है, लेकिन तुमको ये बात नहीं याद रहेगा। और एलिफेंट डे जो है वो होता है आपका 16 अप्रैल को, और तमिलनाडु डे जो है वो होता है आपका 14 अप्रैल को। चलो एक और ट्राई करते हैं, क्या पता आपको इससे याद हो कि Himachal day is celebrated every year, है ना, कब? ऑन 15th April. ओके, तो 4 डिस्ट्रिक्ट ऑफ हिमाचल जिसका नाम था मंडी, चंबा, मोहासी, सिरमौर, इन्होंने इंटीग्रेट किया ओवर 2 डजन प्रिंसली स्टेट, और ये लोग जाके हिमाचल प्रदेश बनाए, और यूनियन टेरिटरी ये बना था, और बाद में ये स्टेट बना फुल फ्लेजेड। चले बढ़िया। पंजाब नेशनल बैंक, हंस रहे हो तुम, मेरा आवाज़ अच्छा है? अच्छा नहीं, हम फिर भी कोशिश कर रहे हैं कि हेलो एवरीवन, स्टार्टिंग से, मान लो तुम हमको नहीं जानते और अब हम आज से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। Hello everyone, Punjab National Day is celebrated, has celebrated its 128th foundation day on 12th of April. ऐसा नहीं लग रहा है ना कि मेरा आज थोड़ा स्क्रू ढीला ढीला हो गया। I am just trying कि क्या सच में आवाज़ से बहुत ज़्यादा अफेक्ट पड़ता है। अब यही प्लेटफॉर्म है मेरे पास। अरे ठीक है यार, तुम लोग ठीक है सब, चलो सही है, तुम लोग टेंशन मत लो। देखो, this is a very good platform to express your speech and expression. Article 19 का बहुत अच्छा से आप लोग इस्तेमाल करते हैं और अपने मन के भाव को एकदम डायरेक्ट पेश करते हैं, इसीलिए हमको बड़ा इजी होता है कि आप लोग क्या सोचते हैं, है ना। अरे तुम टेंशन मत लो, एक बोल रहा है कि नहीं मैम आप बहुत अच्छा पढ़ा रही है, कोई बात नहीं, शाबाश। <laughs> तुम टेंशन मत लो, ये सब हम रोज़ सुनते हैं। कुछ कुछ मेरे बच्चे थोड़ा ज़्यादा भावना में बह जाते हैं, ठीक है। चलें, तो होस्ट कर रहे हैं क्रिकेट को, स्ट्रीट क्रिकेट को, काफ़ी बात किया हम लोग इस पर। इंडिया होस्ट कर रहा है इसको, 20वां एडिशन है इंडिया और फ्रांस का। तो the twentieth edition of India and France joint staff talk was held in, कहाँ पे ये हेल्ड होगा? ये हो, हेल्ड होने वाला है पेरिस में। 12 से लेकर 13 अप्रैल के बीच में ये हेल्ड हुआ है। हम लोग बायलेटरल डिफेंस कोऑपरेशन के बारे में बात कर रहे हैं और बेसिकली अपने मिलिट्री स्ट्रेंथ को और स्ट्रॉन्ग करने की बात कर रहे हैं। भोग बिहू फेस्टिवल या रंगोली बिहू फेस्टिवल ये सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पे?
तो गाइस प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सेशन को शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। तो ये कहाँ सेलिब्रेट होता है? ये असम में सेलिब्रेट होता है, second week of April every year, यानी कि यही जो आपका 14 से 16 अप्रैल के बीच में होता है। बड़ा सुंदर लगता है ये फेस्टिवल। अगर आप लोगों को कहीं पे भी घूमना हो तो उस जगह जाइए, जैसे जब वहाँ पे कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट हो रहा है तो आप लोगों को ज़्यादा चीज़ें पता चलेंगी। कभी स्लिप हो जाता है। अच्छा, क्या तुम लोग आपस में बात करो, मतलब क्या हम यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म को यूज़ कर रहे हैं अपना आवाज़ ठीक करने के लिए, तो तुम लोग अपना चैट का जो टैलेंट है उसको ठीक कर रहे हो। सारे लोग यहाँ पे व्हाट्सएप चैट कर रहे हैं, ठीक है। आयरन बीम, आयरन बीम जो है पढ़ाई कोई नहीं कर रहा है, लेकिन सही है। ये बेसिकली देखिए laser beam to shoot down incoming UAV, rocket, mortar, long range missile, इस तरह की चीज़ों को ये ठीक कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए एफ वाई एन किस बैंक ने अभी अभी लॉन्च किया है गाइस, एफ वाई एन, ताकि बैंक जो है वो portal for business banking and corporate clients शुरू कर सके। तो ये कौन सा बैंक है? ये है आपका Kotak Mahindra bank, Kotak Mahindra bank, okay. तो ये सब चीज़ आप पढ़ चुके हैं अब तो क्या है, अब तो बच्चा वाला बात हो गया ये, है ना। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने डेडिकेट किया है नेशन को 200 bed K K Patel super speciality hospital. कहाँ पे होगा ये 200 बेड का K K Patel super speciality hospital? पूछ रहा है मैम आप पटना से हो, एड्रेस भी दे दें, ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने K K super speciality hospital Bhuj Gujarat में इसको अनवील किया है, ठीक है। तेलंगाना ने एमओयू साइन किया है ताकि तेलंगाना जो है अपना ट्रेड और इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाह रहा है किस देश के साथ? तो तेलंगाना जो है थाईलैंड के साथ, क्योंकि आप जानते हैं कि वहाँ पे वो बगल में भी है। अगर तेलंगाना पोर्ट यूज़ करे आंध्र प्रदेश का तो थाईलैंड बगल में ही है। तो यहाँ पे ये चाह रहे हैं कि भाई हम अपना ट्रेड बढ़ाएं, तेलंगाना चाह रहा है, ठीक है। चलिए मैकलम, अभी नाम अदी शिहाय अवार्ड के लिए किसको चुना गया है? तो बेसिकली देखिए प्रभात पटनायक जी को सेलेक्ट किया गया है इस अवार्ड के लिए। ये क्या करते हैं? ये इकोनॉमिक्स साइंस पढ़ाते हैं, कहाँ पे? जेएनयू में, जवाहरलाल यूनिवर्सिटी न्यू दिल्ली में, और यहाँ पे इनको सेलेक्ट किया गया है इस अवार्ड के लिए। क्लियर है? चलें बढ़िया। फिर आपसे पूछा जा रहा है कि हेड कोच कौन बने, कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के। तो आप लोग को पता ही होगा क्योंकि क्रिकेट के तो आप लोग पंडित हैं। आ, क्या हो गया योर फ्यूचर? तुम आजकल ज़्यादा ही टेंशन में हो, किसी से लड़ाई वड़ाई हुआ है क्या?
हाँ एक बार वो देखना पड़ेगा, एस आर सेवन एट सिक्स, जी बिल्कुल बढ़िया। तो ये कौन बन गए हैं? ये एंड्रयू मैकडोनल्ड बन गए हैं। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया मेन के जो हेड कोच हैं वो एंड्रयू मैकडोनल्ड बने हैं। फिर देखिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ये बेंगलुरु में है, इन्होंने ये बोला था कि माइक्रोप्लास्टिक्स मिले हैं और ये बात हमने आपसे डिस्कस भी की थी कि ऐसा हुआ है, ठीक है। हाँ बिल्कुल रौनक, इस बात का हम ध्यान रखेंगे पीडीएफ के बारे में, ठीक है। तो ये किस रिवर में मिला है? ये कावेरी रिवर में मिला है। माइक्रोप्लास्टिक्स यानी कि छोटे छोटे माइक्रोप्लास्टिक के टुकड़े, आप लोग भी देखिए जो बाहर का खाना वाना खाते हैं ना तो उसमें भी रहता है, या फिर ये जो स्क्रब वगैरह करते हैं, छोटे छोटे माइक्रोप्लास्टिक्स रहते हैं और लोग कंज्यूम कर रहे हैं। कावेरी के नदी में भी मिल रहा है, तो थोड़ा आप लोग भी अवेयर रहिएगा। चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड 2021 किस किस स्टेट को मिला है? चैंपियन ऑफ चेंज ये अवार्ड मध्य प्रदेश को मिला है। मंगू भाई पटेल जी जो मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं, पहले गवर्नर पी सीता भी पी पिटाभी सीतारमैया जी थे, और नाइन्थ जो हैं सरला गरेवाल, ये बेसिकली नाइन्थ गवर्नर रही हैं और फर्स्ट विमेन गवर्नर रही हैं। First women chief minister Uma Bharti ji रही हैं और अभी के जो चीफ मिनिस्टर उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान जी। तो इन्होंने यहाँ पे इसको अभी ये मिला है इनको champion of the change award, ठीक है। अफसर, अफसर के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं कि जो हमारे देश में एयरपोर्ट हैं वहाँ के आसपास खासकर विमेन बहुत सारी ऐसी हैं जिनके पास काफ़ी टैलेंट है, हैंडीक्राफ्ट का, आर्ट एंड क्राफ्ट का, छोटा छोटा। तो यहाँ पे कोशिश किया जा रहा है कि हम लोग इनको जॉब दें, स्किल इनको इन्हांस करें। और ये शुरुआत जम्मू एंड कश्मीर से हुई है कि वहाँ पे जो छोटे छोटे बच्चे हैं, यूथ हैं, उनको इंडल्ज करें हम लोग इन चीज़ों में, ठीक है। फिर आपका है विच स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है कि 476 करोड़ रुपीस का हमारे पास बजट है, क्यों? ताकि हम अपने मंडीज को डेवलप करें। क्या ये पंजाब है, दिल्ली है, कर्नाटका है या तमिलनाडु है? तो ये है गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली। ये कह रहे हैं कि हमारे पास 476 का बजट है जिससे हम अपने मंडीज को डेवलप करेंगे। आज़ादपुर मार्केट 170, आज़ादपुर मार्केट काफ़ी बड़ा है, ठीक है, तो ये सब जगह में हम अपने मंडी को डेवलप करेंगे। ओके, फिर आपको पूछा जा रहा है कि which Indian badminton player has won silver medal in Orleans Master 2022 finals. तो ये कौन सी ऐसी प्लेयर है जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता है? क्या ये ज्वाला गुट्टा है या पुलेया गोपीचंद है, मिथुन मंजूनाथ है या प्रकाश पादुकोण है? तो ये बेसिकली मिथुन मंजूनाथ जी हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है मेन सिंगल में फ्रांस फ्रांस ने जीत लिया है टोमा जूनियर पोप व, ठीक है। विमेन में इन्होंने जीता, ये इंडोनेशिया की हैं। मेंस डबल में नीदरलैंड्स के जीते हैं और बुल्गारिया में विमेंस डबल में जीती हैं और सिंगापुर के जो प्लेयर हैं उन्होंने मिक्स डबल्स में ये जीत लिया है, ठीक है। Symposium on quest programme, which institute has hosted the symposium programme? तो बेसिकली ये है triple I T Hyderabad, information and technology का ये ट्रिपल I T Hyderabad है। Quantum enabled science and tech programme quest programme के सिंपोजियम में इन्होंने जीत लिया है। सो गाइज आज इतना ही है, बाकी आप लोगों को मैं बता दूं कि कैसे आपको कोर्सेज में एनरोल होना है। यहाँ पे कोड यूज़ करना है वाई तीन सौ बत्तीस, तो आपको सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और नाइन्टी नाइन रुपीज़ का आपको आज कोई भी टेस्ट मिलेगा ये कोड पे। तो देखिए एफ कैट सी ए पी एफ जो कि मैंने ये कोड यूज़ किया है तो ये सिर्फ two thousand sixty nine rupees का मिल रहा है। ये एफ कैट बार बार में बोलते थे, C A P F, U P S C, C A P F. F CAT का बैच है, अभी मैं दिखा दूंगी आज। सी I S F का बैच है जो कि अभी शुरू होने वाला है पच्चीस अप्रैल से, और ये सारे बैच जो है वो महापैक में है। उसी प्रकार जो आपके सिविल के महापैक हैं, इलेक्ट्रिकल के महापैक हैं, मैकेनिकल के महापैक हैं, उसमें भी सारे कोर्सेज हैं, जैसे कि अभी सब एमपी सब इंजीनियर्स का कोर्स चल रहा है, ठीक है। अब बच्चे बहुत सारे पूछते हैं मैम इसमें जाना कैसे है, तो देखिए इस डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसमें लिखा है Download The App, उस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। मैप की क्लास मिल जाएगी, नमन बिल्कुल मिल जाएगी, ठीक है। हाँ, तो अब देखिए यहाँ पे अब आप क्या करेंगे, गूगल में जाएंगे। गूगल को ओपन करते ही क्या होगा कि अगर हैंग कर रहा है तो गूगल ओपन नहीं होगा, लेकिन फिर धीरे से आप एक और बार कोशिश करेंगे तो गूगल ओपन हो जाएगा। अच्छा, फिर आप देखिए गूगल बाबा पे चले जाएंगे। गूगल बाबा पे जाते ही आपको यहाँ पे टाइप करना है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन और यहाँ पे इस लिंक पे आना है। इस लिंक पे आते ही आपको ये एक अच्छा सा वेबसाइट मिलेगा। ये वेबसाइट अगर आप गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए बेस्ट है। देखिए यहाँ पे आपको, जैसे अभी मैंने बताया कि मेरा कोड यूज़ करने पे नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे आपको आज लोएस्ट टेस्ट सीरीज़ मिलेगा। तो इस तरह से आपको सारे ऑफर्स यहाँ दिखेंगे। फिर आपको क्या करना है, जैसे कि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं डिफेंस का, डिफेंस में आपको सी I S F का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप सी I S F में ऐसे जाएंगे और सी I S F में ऐसे जाने पे इस पर क्लिक करने पे देखिए पच्चीस तारीख से ये क्लास शुरू होगी और आप यहाँ पे कोड यूज़ करेंगे। कोड कौन सा है आपका, कोड है आपका एक सेकेंड, ये क्या हो गया इसको आज, ये भी आज मंडे है ना, मूड में नहीं लग रहा है काम करने के। एक सेकेंड, कोड तो आपको पता ही है, खैर हम फिर भी बता देते हैं। हम्म, कीबोर्ड क्यों नहीं आ रहा है? एक सेकेंड गाइस, थोड़ा रुकिएगा, कंप्यूटर जी से सहायता लेना पड़ेगा लगता है। <coughs> हम्म, किसी को बुलाया जाए। एक, अब दो सेकंड रुकिए, हम पाँच मिनट में बताते हैं। ओके, ये कीबोर्ड नहीं यूज़ हो रहा है। कंप्यूटर जी थोड़ा देखिए इस पे। अच्छा, कंप्यूटर जी जो हैं काफ़ी अच्छे से इसको इस्तेमाल करने का बताएंगे अभी। ओके, वाह, बहुत अच्छा आइडिया है कंप्यूटर जी के पास। अगर कीबोर्ड यूज़ नहीं हो रहा है तो कंप्यूटर जी बस आप उसमें वाई थ्री थ्री टू टाइप कर दीजिए। टू, हाँ बहुत बढ़िया। देखिए, और इसको अप्लाई करते ही आप देखेंगे यहाँ पे कि आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट मिल गया और ये बैच आपको मिल गया। उसी तरह से जैसे जो भी बैचेस में आपको जाना है आपको वहाँ पे यही कोड यूज़ करना है। जैसे ऑल कोर्सेज में आप गए, गेट सिविल इंजीनियरिंग में गए, यहाँ पे आपको बैचेस दिख रहे हैं, तो हर बैच पे आपको इसी तरह टाइप करना है और वाई थ्री थ्री टू कोड को अप्लाई करना है। So this was the session. मिलते हैं हम लोग कल सुबह अर्ली मॉर्निंग आठ बजे। Thank you. Okay.